दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Tech Boy Mukesh में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं आप अपने Vivo T3 Lite 5G के फ़ोन में screen recording कैसे करेंगे। screen recording आपको ऑडियो के साथ करना है या बगैर ऑडियो के, चलिए मैं आपको पूरी सेटिंग बताऊंगा। तो सबसे पहले हम जो है अपने नोटिफिकेशन पैनल को स्लाइड करेंगे। नोटिफिकेशन पैनल को स्लाइड करने के बाद यहाँ पे रिकॉर्ड स्क्रीन नाम से राइट साइड आप देख सकते हैं, बीच में सबसे राइट में एक आइकान है। अगर ये नहीं है तो लेफ्ट साइड नीचे आपको पेंसिल का बटन मिलेगा, आप पेंसिल के आइकान पे क्लिक करिए और जो ये रिकॉर्ड स्क्रीन का ऑप्शन है नीचे की साइड होगा, तो आप इसको होल्ड एंड ड्रैग करके ऊपर की तरफ लेते आइए। इसके बाद आप लोगों को बैक आ जाना है। जब ये ऊपर की साइड आ जाएगा आपके नोटिफिकेशन पैनल में रिकॉर्ड स्क्रीन का ऑप्शन, तो जब भी आपको यहाँ पे पहले इसकी हम एक बार सेटिंग कर लेते हैं। रिकॉर्ड स्क्रीन पे लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन ऊपर है रिकॉर्ड साउंड, जिस पर क्लिक करके आप सिस्टम का साउंड यानी फ़ोन के अंदर का और माइक्रोफोन का आप चूज कर सकते हैं, या सिस्टम एंड माइक्रोफोन दोनों का रिकॉर्ड करना दोनों चूज कर सकते हैं। जब भी screen recording करना रहे इस ऑप्शन पे क्लिक करिए, screen recording होना स्टार्ट हो जाएगा।